Dream11 से ग्रैंड लीग जीतना चाहते हो तो गाइस बिल्कुल सही वीडियो के ऊपर आए हो, क्योंकि आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक्चुअल में सिखाऊंगा कि किस तरीके से आपको ग्रैंड लीग की टीम बनानी है। यहाँ पर होता क्या है कि जो भी लोग यहाँ पर टीम बनाते हैं वो तुक्के से टीम बनाते हैं या फिर उन्हें एक्चुअल नॉलेज नहीं होती है। एक्चुअल अगर नॉलेज लोगे तो इस तरीके की ग्रैंड लीग आप भी विन कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि जो ग्रैंड लीग जीतता है वो अपने में से कोई एक होता है। तो भाइयों आपको ये बात समझनी पड़ेगी कि ग्रैंड लीग जीतने के लिए सीखना बहुत जरूरी है। अगर आप अलग अलग तरीके सीखोगे, अलग अलग आप कॉम्बिनेशन सीखोगे तो डेफिनेटली एक टाइम ऐसा आएगा कि आपको यहाँ पर अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ग्रैंड लीग जीतना कोई मुश्किल बात नहीं है, यहाँ पर काफी सारे लोग विन करते हैं। मैं भी यहाँ पर काफी सारी मिनी ग्रैंड लीग विन कर चुका हूँ, मैंने टेलीग्राम के ऊपर लाइव प्रूफ भी डाल रखा है। तो गाइस यहाँ पर मैं एकदम सही बंदा हूँ आपको ये चीजें समझाने के लिए। तो यहाँ पर मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप वीडियो पूरी एंड तक देखना ताकि आपको सारी चीजें अच्छे से समझ में आ सके। और एक्चुअली ऐसी कौन सी आप गलतियां हैं साथ में वो भी बता दूंगा जिन्हें अगर, अगर आप अवॉइड कर लेते हो और एक्चुअल अगर आप ग्रैंड लीग की टीम बना लेते हो उसके बाद में तो परफेक्ट एक टीम बनेगी आपकी और आप ग्रैंड लीग जीत पाओगे। साथ में टीम का कॉम्बिनेशन कैसा होगा, सिलेक्शन रेशियो किस तरीके से आप रखोगे और बहुत सारी चीजें के ऊपर हम बात करेंगे। बेसिक डिटेल से शुरू करेंगे सब कुछ, ताकि आपको यहाँ पर जो नॉलेज मिले वो नेक्स्ट लेवल हो। और जैसे आप यहाँ पर ग्रैंड लीग की टीम बनाओ वो टीम की रैंक आपकी टॉप 100 में तो शुरुआत में आ जाएगी, क्योंकि देखो सीखने में आप भी जानते हो 3-4 दिन लगेंगे। ये सारी ट्रिक्स अगर मैं आपको बता रहा हूं तो आप भी इसको अप्लाई करोगे 3-4 दिन तो यहाँ पर टॉप 100 के अंदर, और हो सकता है आप नंबर 1 भी आ जाओ, क्योंकि देखो लोग नंबर 3 तक तो आ चुके हैं, तो नंबर 1 भी अब दूर नहीं है। और अगर ये आ सकते हैं तो आप भी आ सकते हो, तो कोई बड़ी बात नहीं है। बस आपको करना क्या है, चीजों को अच्छे से समझना है। और समझाने वाला कौन है, मैं हूं यहाँ पे, तो आपको कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। सिंपल सा रीजन है, perfect win पूरी एक फैमिली है, सभी लोग साथ में मिलकर खेलेंगे और विन करेंगे, ठीक है। तो अब वीडियो को जल्दी से यहाँ पर अपन शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आप विनिंग प्रूफ देख सकते हो गाइस, perfect win फैमिली से लोग विन कर रहे हैं तो डेफिनेटली उन्हें बहुत अच्छा प्रॉफिट हो रहा है, तो आप भी यहाँ पर प्रॉफिट कमा ही सकते हो। इसके बाद वीडियो के अंदर टॉपिक क्या क्या होने वाले हैं, अब वो यहाँ पर चीज समझना। तो यहाँ पे सबसे पहले अपन क्या बात करेंगे कि 2 करोड़ रुपए जीतने के लिए ये गलती मत करना, ठीक है। तो गलतियों का कॉम्बिनेशन यहाँ पर क्या क्या रहने वाला है वो चीज हम यहाँ पर समझ लो। तो गलती का कॉम्बिनेशन किस तरीके से रहता है, सबसे पहले तो हम समझते हैं कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि टॉस प्लस पिच, यानी कि अगर आप कोई भी मैच देखते हो, ठीक है, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या होती है, सबसे जरूरी चीज होती है वो होती है टॉस, ठीक है। और टॉस के साथ में ही पिच इंपॉर्टेंट होती है, ये बात आपको समझनी पड़ेगी। अब यहाँ पर सवाल आता है कि टॉस के साथ में पिच किस तरीके से इंपॉर्टेंट होती है। पहले बेसिक चीजें समझ लेते हैं ताकि यहाँ पर जैसे मैं आगे आपको टीम बनाने का भी तरीका बताऊंगा तो उससे क्या होगा कि पहले बेसिक अपनी क्लियर हो जाए, इसके बाद जो टीम बनाएंगे ना वो डेफिनेटली एक अच्छी टीम बनेगी। तो टॉस के साथ में किस तरीके से रहता है, मान लो कि आज कोई मैच है, ठीक है, दो टीम है और वहां पर मैच के ऊपर क्या होने वाला है कि एक पिच है। ये पिच गाइस तीन टाइप से हो सकती है, ठीक है, ज्यादा यहाँ पर डिटेल्स में जाने की जरूरत नहीं, एकदम बेसिक समझेंगे। पहला तरीका कौन सा होगा कि ये जो पिच है ये होगी बैटिंग पिच, ठीक है, या तो बैटिंग पिच होगी या फिर ये पिच जो होगी वो बॉलिंग पिच होगी, या फिर तीसरी क्या हो सकती है, बैलेंस पिच होगी।
इस तीन के अलावा और दूसरी सारी कंडीशन मुश्किल है, पर ये तीन समझ लेना, या तो बैटिंग पिच होगी या बॉलिंग पिच होगी या फिर बैलेंस पिच होगी। अब कभी कभार मतलब ये मान के चलो अगर 100 मैच उस पिच के ऊपर हुए हैं, जैसे मान लो कि बैटिंग पिच था, ठीक है, 100 मैच हुए हैं, उन 100 में से सिर्फ 5 मैच ही ऐसे होंगे कि वहां पर कभी कभार क्या होता है बैटिंग पिच में बॉलर्स भारी पड़ जाते हैं और रन नहीं बनते, तो वो एक थोड़ी मतलब वो जो बैटिंग पिच है वो बॉलिंग पिच की तरह काम करती है। लेकिन ऐसा बार बार नहीं होता है, 100 में से सिर्फ 5 बार होता है। तो एक बार उस सिनेरियो को हम नेग्लेक्ट कर लेते हैं, क्योंकि हम यहाँ पर अगर Dream11 में 20 टीमें अगर हम बनाते हैं तो 20 में से सिर्फ एक या फिर दो टीमें बॉलिंग पिच समझ के बनाएंगे। क्या मतलब ध्यान से समझना कि अगर वो बैटिंग पिच है तो हमारी अगर 20 टीमें बना रहे हैं तो 18 टीमें जो बनेगी वो बनेगी यहां पर बैटिंग पिच के हिसाब से ही, क्योंकि देखो बैटिंग पिच है तो बैट्समैन ही यहां पर वेटेज ज्यादा देने वाले हैं या फिर बैट्समैन ही चलेंगे। लेकिन इन केस कुछ उल्टा सीधे हो जाता है तो यहां पर दो ही टीमें बॉलिंग पिच को यहां पर वेटेज दे रही होगी, लेकिन वो कब बहुत कम रेशियो। या फिर आप 5 टीमें बनाते हो तो 5 टीमों में बैटिंग पिच के ऊपर 4 टीमें बैट्समैन के अकॉर्डिंग बनेगी और एक टीम बॉलर्स के अकॉर्डिंग। कि मान लो कि अगर कुछ उल्टा हो जाए, क्योंकि क्या कभी-कभी होता है बैट्समैन परफॉर्म नहीं कर पाते, बॉलर्स अच्छा कर लेते बैटिंग पिच के ऊपर, ठीक है, तो ऐसा बहुत रेयर होता है, बता दिया 100 में से 5 बार होता है, तो ये चीज आप समझ चुके होंगे, ठीक है। और यही चीज बॉलिंग में भी काम करनी है कि अगर बॉलिंग पिच है तो बैट्समैन चल जाते हैं बहुत ज्यादा अच्छे, वो ऐसा 100 में से 5 या 10 बार होता है, ठीक है, बाकी नॉर्मली बिल्कुल भी नहीं होता है, ठीक है। ये चीज आप पहले क्लियर कर देना, यहाँ पर आप ये चीज समझोगे तो ही यहाँ पर चीजें अच्छे से काम करेगी। तो यहाँ पर आप ये चीज समझ गए ना, क्या समझ गए आप कि अगर बैटिंग पिच है तो बैट्समैन अच्छे चलेंगे, बॉलिंग पिच है तो बॉलिंग बॉलर्स अच्छे चलेंगे, बैलेंस पिच है तो यहाँ पर क्या करना है आपको बैटिंग सॉरी बैलेंस पिच के ऊपर ऑलराउंडर ज्यादा अच्छा करते हैं, ठीक है, ये चीज समझ जाना। तो जैसे अगर टॉस होता है तो टॉस होने के बाद आपको क्या करना है कि एक टीम अगर कोई खेलने वाली है तो उस टीम से क्या करना है, जैसे फॉर एग्जाम्पल जैसे किसी टीम नंबर ए, ए और बी दो टीमें हैं, ठीक है, टीम ए और टीम बी। टीम ए ने क्या किया, टॉस जीत लिया। टॉस जीतने के बाद क्या किया इसने, इसने सेलेक्ट की बैटिंग, ठीक है। अपन समझ गए कि टॉस है जो टीम ए जीत चुकी है और उसने पिच को देखते हुए क्या सेलेक्ट किया है, बैटिंग सेलेक्ट किया है। तो अगर कोई टीम पहले बैटिंग सेलेक्ट करती है तो इसका ये मतलब है कि उसे अपने ओपनर पे बहुत ट्रस्ट है, उस पिच के ऊपर भी बहुत ट्रस्ट है, उसे पता है कि मेरे ओपनर इस पिच पे बहुत अच्छा कर सकते हैं, ये श्योर है, ठीक है। तो जो ओपनिंग करने आने वाले हैं बैट्समैन वो आपकी टीम के अंदर होने ही चाहिए, दोनों के दोनों, पहला और दूसरे नंबर पे जो बैटिंग ऑर्डर में पहले और दूसरे नंबर पे जो प्लेयर आ रहे हैं ना वो आपकी टीम के अंदर होने चाहिए। बहुत रेयर केस होगा कि यहाँ पर वो विकेट हो जाए, क्योंकि यहाँ पर कॉम्बिनेशन क्या होता है कि कैप्टन वाइस कैप्टन का जो भी रहेगा ना साथ में, जैसे यहाँ कैप्टन वाइस कैप्टन है, आगे और अच्छे से समझेंगे, बट इसी के अंदर समझो कैप्टन वाइस कैप्टन किस तरीके से रहता है कि देखो कभी भी अगर ओपनिंग करने के लिए अगर दो प्लेयर आते हैं ना तो एक प्लेयर ऐसा होता है जो बहुत एग्रेसिवनेस में खेलता है, मतलब बहुत ज्यादा रन बनाता है, लेकिन एक जो होता है वो शेप खेलता है। क्यों? क्योंकि उसे पता है अभी भाई वो रन बना रहा है और मैं उसका सिर्फ सपोर्टर हूं, उसे साथ में दूंगा। अगर वो मान लो सेंचुरी बना रहा है तो मेरा टारगेट यहाँ पर हाफ सेंचुरी का रहता है। तो इस तरीके का यहाँ पर कॉम्बिनेशन होता है, विकेट गिर जाता है वो एक अलग केस है, बट यहाँ पर इस तरीके से चलता है। तो जो एग्रेसिव होकर खेल रहा है ना वो आपके लिए कैप्टन है, और जो सेफ खेल रहा है वो यहाँ पर आपके लिए वाइस कैप्टन है, ठीक है, इस वाले सिनेरियो के अंदर।
कि यहाँ पर टीम ए थी, टीम ए यहाँ पर टॉस जीती और मान लो टीम ए या फिर टीम बी कोई भी यहाँ पर टॉस जीता और उसने यहाँ पर बैटिंग को सिलेक्ट किया और अपने ओपनर यहाँ पर उतार दिए, ठीक है। तो आप समझ गए ना, क्योंकि ओपनर जो होंगे वो बहुत ज्यादा बढ़िया रन बनाएंगे। अब यहाँ पर गए सिनेरियो थोड़ा चेंज करते हैं कि बॉलिंग पिच को देख के उन्होंने यहाँ पर क्या किया, टीम ए टीम बी खेल रही है, दोनों में से किसी ने एक ने यहाँ पर टॉस विन किया और ये जो पिच थी ये बॉलिंग पिच थी। तो अगर ये बॉलिंग पिच है तो यहाँ पर क्या होगा कि यहाँ पर इन्होंने बॉलिंग को सिलेक्ट किया। तो अब आपको क्या करना है, अपनी टीम के अंदर आप ये सोच रहे होंगे कि बॉलिंग पिच है तो बॉलर्स को वेटेज देते, नहीं, ये गलती बिल्कुल भी मत करना। यहाँ पे आपको क्या करना है, बॉलर्स की जगह पे बैट्समैन को, सॉरी ऑलराउंडर को वेटेज देना है। रीजन समझना पहले, ठीक है, ऐसा मैं यहाँ पर क्यों बोल रहा हूँ। देखो सिंपल सा रीजन है, आप समझना कि क्या हो रहा है कि देखो अगर मान लो कि अगर आप 20 टीमें बना रहे हो, ठीक है, और उस स्टेडियम के मतलब उस पिच के ऊपर 100 मैच यहाँ पर होने वाले हैं, तो 100 में से सिर्फ यहाँ पर गाइस 10 ऐसे मैच होंगे जिसके अंदर बॉलर बहुत ही अच्छा करेंगे। एक बॉलर अगर 5 विकेट लेता है, 4 विकेट लेता है तो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए बढ़िया है, बाकी 1 या 2 विकेट लेता है तो वो बढ़िया नहीं रहता है कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। लेकिन ऑलराउंडर जो होता है, अगर बॉलिंग पिच है ना, तो जैसे 10 बार ये हो गया और 10 बार वो उल्टा हो जाता है, बाकी बच्चे वो जो 80 मैच होते हैं तो अस्सी, अस्सी मैचेस के अंदर ऑलराउंडर अच्छा करते हैं। क्यों करते हैं? सिंपल सा रीजन है कि मान लो ऑलराउंडर ने 2 विकेट ले लिया फॉर कोई भी है, ठीक है, मान लो अक्षर पटेल है, ठीक है, उससे 2 विकेट यहाँ पर ले लिए, तो 2 विकेट लेने के बाद वो रन भी तो बनाएगा ना, तो उसे एक्स्ट्रा एडवांटेज है। तो कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए कभी भी बॉलिंग पिच के ऊपर ऑलराउंडर सबसे बढ़िया होते हैं। इसलिए आपने नोटिस किया होगा कि जितने भी ग्रैंड लीग विनर होते हैं या फिर जितने भी ग्रैंड लीग की जो टीम होती है उसके अंदर जो वेटेज दिया होता है वो कैप्टन वाइस कैप्टन के तौर पे आप नोटिस करना कभी भी वो किसको दे रखा होता है, बिल्कुल सही, वो ऑलराउंडर को दे रखा होता है। और जैसे 100 में से 10 बार हो रहा है तो एक या दो टीमों के अंदर अपन क्या करेंगे, बॉलर्स को भी कैप्टन वाइस कैप्टन के तौर पर सेलेक्ट करेंगे। लेकिन ऐसा होना चाहिए कि वो बॉलर जो है वो डेथ ओवर में बॉलिंग, बॉलिंग करना चाहिए, साथ में वो जो अपना बॉलर है वो क्या करना चाहिए, शुरू के ओवर में भी बॉलिंग करना चाहिए, लेकिन उसके विकेट आने चाहिए। अगर उसके विकेट नहीं आए तो आपकी टीम बेकार है, कोई सेंस नहीं रहने वाला है। तो अगर आपको सेफ साइड जाना हो, अगर आप स्मॉल लीग खेलते हो तो कैप्टन वाइस कैप्टन ऑलराउंडर में से बना देना। लेकिन अगर आप रिस्क ले सकते हो और 20 टीमें बनाते हो या फिर 5 से ज्यादा टीमें बनाते हो तो यहाँ पर आप बॉलर पर भी वेटेज दे सकते हो। क्योंकि देखो एक बार ग्रैंड लीग विन करना है, बार बार विन यहाँ पर ग्रैंड लीग नहीं करनी है। अगर एक बार ग्रैंड लीग विन हो जाती है और हमें 2 करोड़ रुपए विन हो जाते हैं तो कोई छोटी बात नहीं, बहुत बड़ा अमाउंट ये है। तो ये चीज को आप अच्छे से समझ लो, ठीक है। देन यहाँ पर नेक्स्ट अब बात करते हैं अगले पॉइंट की, क्या है सिलेक्शन रेशियो। सिलेक्शन रेशियो का बहुत बड़ा यूज होता है एक ग्रैंड लीग की टीम को बनाने के लिए, क्योंकि देखो सिलेक्शन रेशियो क्या, क्या किस तरीके से होगा कि सिलेक्शन रेशियो मान लो कि फॉर एग्जांपल एक तो 80% से आप ऊपर है, ठीक है, आप उनकी अपनी जब भी आप टीम बनाते हो आप नोटिस करना, आप कभी भी जो टीम बनाते हो सिलेक्शन रेशियो 50 देखते हो, ठीक है, 50 से ऊपर वाले देखते भी नहीं होंगे तो आप प्लेयर भी सिलेक्ट करते होंगे ना, तो ये वही प्लेयर सिलेक्ट हुए हैं जिनका सिलेक्शन रेशियो 50 के ऊपर है। जैसे ही 50 के ऊपर जो सिलेक्शन रेशियो जाता है वो टीम आपकी बन जाती है सेफ टीम।
यानी उस टीम ने कोई भी रिस्क नहीं लिया। तो ये टीम क्या है फिफ्टी फिफ्टी रहती है कि स्मॉल लीग में विन करेगी या फिर हारेगी। लेकिन ग्रैंड लीग के अंदर जो फोर्टी नाइन रुपीज है ये तो श्योर है कि फोर्टी नाइन वापस मिल जाएंगे। तो उनपचास लगा के उनपचास वापस लेना कहाँ की समझदारी है। इससे अच्छा तो आप शांति से बैठ के मैच इंजॉय करते वो ज्यादा अच्छा रहता ना। तो अगर आप रिस्क नहीं लोगे तो कुछ नहीं रहने वाला है। तो जो आप सिलेक्शन रेशियो एटी और फोर्टी का देखते हो, इसमें ट्वेंटी को भी ऐड करो। ये कैसे ऐड करना है अभी आगे और बताऊंगा, लाइव लाइव दिखाऊंगा ताकि आप थोड़ा समझ पाओ अच्छे से, बट अभी बेसिक तौर पे समझ जाओ, ठीक है। Captain vice captain, captain vice captain, अभी मैंने इस टॉस प्लस पिच में एक बार आइडिया दे दिया था आपको कि कैप्टन वाइस कैप्टन आपको किस तरीके से रखने। साथ में कैप्टन वाइस कैप्टन का एक सिंपल सा रूल्स है कि अगर आपका कैप्टन सेफ है, ठीक है, तो वाइस कैप्टन यहां पर रिस्की होगा। अगर आपका कैप्टन है जो रिस्की है तो वाइस कैप्टन यहां पर सेफ होगा। ये एक सिंपल सा रूल्स याद रख लेना, बहुत ही फायदा मिलेगा। क्योंकि जब भी ग्रैंड लीग की कोई टीम सौ बार अगर कोई मतलब ग्रैंड लीग विनर है, जो सौ ग्रैंड लीग विनर है उसमें सत्तर बार जो विनर बने ना वो इसी रेशियो से बने, सेफ और रिस्की के रेशियो से। ये मैंने पूरा एनालाइज किया है छह साल का, तब जाके यहाँ पर मैं आपको बता पा रहा हूँ, ठीक है। आप खुद भी जाके एनालाइज करोगे, चीजें देखोगे तो यहाँ पर आपको यही रेशियो मिलेगा। और यहाँ पर आपको मेरी वीडियो देखने से यही तो फायदा मिल रहा है कि आप ये जो मेरी नॉलेज है छह साल की, ये आप बहुत कम, सिर्फ दस पंद्रह मिनट की वीडियो देख के ही समझ पा रहे हो। तो इतने कम टाइम के अंदर आपको इतनी अच्छी नॉलेज मिल रही है, तो सोचो कि अगर आप इस नॉलेज को अगर अप्लाई भी करोगे तो आपको कितना फायदा मिलेगा, ठीक है। इसी के साथ में बहुत सारी चीजें और भी है, जैसे अगर आप चाहो परफेक्ट फैमिली का हिस्सा बनना तो सिंपल है, चैनल को सब्सक्राइब करके परफेक्ट फैमिली का हिस्सा बन जाओ। और साथ में अगर आप मेरी टीम से खेलना चाहते हो तो मैं टेलीग्राम पे आपको मेरी टीम्स दे दूंगा, तो मेरी टीम से या तो खेलो या फिर उसमें एक चेंजेस करके अपनी टीम बना दो और अपना अलग ट्राई कर लो। तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां पे आ जाओ, साथ ही मिलकर खेलेंगे और विन कर देंगे। और यहाँ तक वीडियो देख रहे हो और मेरे को सपोर्ट करना चाहते हो तो थोड़ा सा वीडियो को लाइक भी कर देना, ताकि यहाँ पर मेरे को और अच्छा फील होगा, मोटिवेशन फील होगा, मैं नेक्स्ट टाइम इससे भी बढ़िया और वीडियो बनाने का ट्राई करूंगा, ठीक है। अब यहाँ पर हम आगे चलते हैं और देखते हैं कि ये जो सिलेक्शन रेशियो है और ये जो सब जो भी चीजें मैंने बताई है वो किस तरीके से चलती है, ठीक है। अब यहाँ पर ध्यान से देखना, हम इसके ऊपर चीज को और अच्छे से समझते हैं, तो शुरू करते हैं, ठीक है। ध्यान से देखना, हम कभी भी अगर टीम बनाते हैं तो क्या क्या हमारे पास ऑप्शन होता है, विकेट कीपर का, बैट्समैन का, ऑलराउंडर का और साथ में बॉलर का, ठीक है। सिंपल है, चार हमारे पास सेक्शन है जिसके अंदर विकेट कीपर हमें सेलेक्ट करना है। तो अब बात करते हैं जो नॉर्मल लोग टीम क्या बनाते हैं, यहां से देख लेते हैं कि किसका मैच है। लखनऊ चेन्नई का मैच दिखा रहा है, तो चलो ठीक है, डी कॉन्वे को सेलेक्ट करते हैं, यहाँ से निकोलस पूरन को सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। एम एस धोनी अच्छा प्लेयर है बट अभी फॉर्म में नहीं है तो इसको एक बार रहने देते हैं। ऋतुराज गायकवाड़ ले लेते हैं बैट्समैन में से, दुबे को ले लेते हैं, राहुल को देते हैं, राहुल तो अभी खेल ही नहीं रहा है, अभी चोटिल होने गया है, ठीक है, सीधी सी बात है। इसकी जगह रहाणे को ले लेते हैं, ठीक है, राहुल की जगह ये रिप्लेस हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर बात करते हैं, जडेजा को ले लेते हैं, एम स्टोनी को ले लेते हैं, मायर्स को ले लेते हैं, पांड्या को ले लेते हैं, ठीक है, और यहां से बिश्नोई को ले लेते हैं, तुषार को ले लेते हैं। तो इस तरीके से देखो चार प्लेयर यहां हो गए, चार और दो छह, छह और दो सात, आठ, आठ और तीन और चाहिए, तो मान लो कि एक तीन, ठीक है, राहुल नहीं है, इसकी जगह तीन ये हो गए, तो टोटल ग्यारह प्लेयर। इस तरीके से हमने टीम बनाई। ये टीम बहुत बेकार टीम है। ये टीम सिर्फ आप उनपचास रुपए लगाते हो तो उनपचास रुपए आपको इस टीम से वापस मिल जाते हैं। इस टीम का कोई भी सेंस नहीं रहता है। एक्चुअल जो टीम बनती है वो किस तरीके से बनती है, ध्यान से समझना। अब मैं एक्चुअल टीम बना के बताता हूँ। सबसे पहले तो हमें ये डिसाइड करना पड़ता है कि हमारी टीम के अंदर होते हैं ट्रम्प प्लेयर। ट्रम्प प्लेयर में यहाँ पर आपको प्रेडिक्शन वीडियो में भी बता देता हूँ, बट एक बार यहाँ समझो ट्रम्प प्लेयर कौन होते हैं, जो प्लेयर बहुत अच्छा करेगा। जैसे कि यहाँ से डी कॉनवे है, इसे हमारी टीम के अंदर हमें शामिल करना है। अगर यहाँ पे ट्रम्प प्लेयर की बात करूं तो वो है ऋतुराज गायकवाड़, ठीक है। इसके अलावा कोई भी नहीं। दो प्लेयर यहाँ पे ट्रम्प प्लेयर मैंने सेलेक्ट कर चुके हैं कि हर मैच के ऊपर डिपेंड करता है। मैक्सिमम सात ट्रम्प प्लेयर होते हैं, मिनिमम हर टीम के अंदर चार प्लेयर आपको मिल ही जाएंगे, ठीक है। यहां से बात करूं तो जडेजा भी है, स्टोनी भी है, ठीक है, ये दोनों बेहतरीन प्लेयर है। देन यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो बॉलर्स में से मुझे कोई ट्रम्प प्लेयर नहीं दिख रहा है, लेकिन अगर चाहो तो आप बिश्नोई पे थोड़ा सा वेटेज दे सकते हो। तो इस तरीके से यहाँ पर आप देखना, एक दो तीन चार पांच, पांच यहाँ पर ट्रम्प प्लेयर इस टीम के बनते हैं। ये टीम, ये ऐसे प्लेयर है जो अच्छा करेंगे ही करेंगे, और कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी ये बेहतरीन प्लेयर है। ये मैंने जैसे यहाँ पर आपको बोला तो ये थोड़ा वाइस कैप्टन के तौर पे हो गया, बाकी ये सारे जो चार प्लेयर है कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए बेहतरीन ऑप्शन ये हो गए, ठीक है। अब इन सब की खासियत क्या है, देखो इन सब की एक बात नोटिस करना, 89 सिलेक्शन परसेंटेज, 87 का सिलेक्शन परसेंटेज, 92, 86 और 76। ये रवि बिश्नोई को अगर आप हट, हटा भी दो तो एक बार इनको देख लेना। इन प्लेयर की खासियत ये है कि इनका सिलेक्शन रेशियो 80% से ज्यादा का है, ठीक है। यहाँ पर 80% से इनका ज्यादा का सिलेक्शन रेशियो है, ठीक है। 80% से ज्यादा के यहाँ पर कितने ऐसे चार प्लेयर हैं और एक इसको भी ऐड कर देना तो टोटल यहाँ पर पांच प्लेयर है, क्योंकि देखो सीधी सी बात है ये प्लेयर हटेगा तो थोड़ा सिलेक्शन रेशियो ऊपर नीचे और हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप ध्यान से देख रहे हो कि किस तरीके से यहाँ पर सिनेरियो पूरा बन रहा है। अब देखो यहाँ पर ऐसे चार प्लेयर हो गए, चार से पांच प्लेयर हमारे ये हो गए, ठीक है। अब हमें क्या करना है, हमें ये करना है कि 20 या फिर 30%, ये मान के चलो कि 30% का जिसका सिलेक्शन रेशियो है और 80% का जिसका सिलेक्शन रेशियो है, ठीक है, ठीक है, हाँ 80%, तो 30 से 80 वाले आपको ऐसे पांच प्लेयर अपनी टीम के अंदर शामिल करना है, चार ये पांच वो, टोटल नौ प्लेयर हो गए, ठीक है, सिंपल है। या फिर अगर ये पांच है ना, ये जैसे ये उसमें ही आ गया ना 80 से कम वाले में, तो यहाँ पर आप समझना कौन कौन से हैं, जैसे एच दुबे है, फिर हम रहाणे को ले सकते हैं, निकोलस पूरन को ले सकते हैं, तो चार तीन प्लेयर मैंने यहाँ से ले लिए, पांच लेने हैं ना, देन अपन मायर्स को ले लेते हैं और यहाँ से इसको ले लेते हैं, ठीक है। ये यहाँ पर इस तरीके से परफेक्ट टीम मेरी बन गई है। या फिर अगर चाहो थोड़ा सा रिस्क रिस्क लेना, जैसे आप मोइन अली को सेलेक्ट कर सकते हो कुणाल पांडे की जगह पे, या फिर मायर्स की जगह पर आप नवीन पे थोड़ा सा वेटेज दे सकते हो, या तुषार को अपनी टीम के अंदर शामिल कर सकते हो। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है जिन प्लेयर के साथ में आप जाना चाहो उस मैच के अकॉर्डिंग बनेगा। जैसे बॉलिंग पिच होती तो बॉलर और ऑलराउंडर लेते, बैटिंग पिच होती तो बैट्समैन और ऑलराउंडर लेते, या फिर विकेट कीपर में से लेते। तो इस तरीके से यहाँ पर कॉम्बिनेशन बैठाना पड़ता है। लेकिन अभी यहाँ पर सिर्फ नौ प्लेयर हुए, कभी कभी हो सकता है कि नौ प्लेयर सेलेक्ट हो जाए या फिर यहाँ पर दस प्लेयर सेलेक्ट हो जाए, टेंशन मत लेना, कोई फर्क नहीं पड़ता है। अब क्या होगा कि ट्वेंटी परसेंट से जिसका अगर कम सिलेक्शन रेशियो का अगर कोई प्लेयर हमें दिखता है, वो प्लेयर हमें अपनी ग्रैंड लीग की एक टीम के अंदर तो रखना ही है। यहाँ पर कौन कौन हो सकता है, यहाँ पर मिश्रा हो सकता है, देन यहाँ से अगर मैं बात करूँ तो देखो अपना ये ये प्लेयर भी है, ठीक है, आयुष भी है, तो और एम एस धोनी भी है, क्योंकि किसी किसी मैच में एम एस धोनी भी बहुत अच्छा करता है। तो ट्वेंटी परसेंट के अंदर हमारे पास तीन ऑप्शन अभी दिखा रहे हैं जो सबसे बेहतरीन है। अब इन तीनों में से एक या दो जो भी प्लेयर आपको अपनी टीम के अंदर शामिल करने कर लेना, क्योंकि ग्रैंड लीग टीम की यही खासियत होती है कि वो टीम यहाँ पर रिस्की होती है, ठीक है। अब आपको क्या करना है कि एक रिस्की प्लेयर को कैप्टन बना देना है और एक रिस्की प्लेयर को सॉरी सेफ प्लेयर को वाइस कैप्टन, ठीक है। वापस बताना हूं, यहाँ पे देख लो, ठीक है, कैप्टन अगर आप रिस्की ले रहे हो तो वाइस कैप्टन हमेशा सेफ ले लेना, और अगर वाइस कैप्टन आप सेफ ले रिस्की ले रहे हो, ठीक है, तो कैप्टन को यहाँ पर आप रिस, रिस्की ले लेना, ठीक है। एक सेकेंड रुको रुको रुको, कैप्टन रिस्की है तो वाइस कैप्टन सेफ हो गया, और अगर वाइस कैप्टन रिस्की है, ठीक है, तो यहाँ पर कैप्टन क्या हो गया, सेफ हो गया, ठीक है, बराबर। इस तरीके से यहाँ पर आप टीम बना लेना, डेफिनेटली आपको बहुत ही फायदा मिलेगा। अब यहाँ पर एक छोटी सी चीज और बताता हूं कि ये आपके लिए एक एडिशनल होगा कि क्या रहता है। जैसे यहाँ पर अगर आप देखोगे, यहाँ पे आप सभी के लिए एक छोटी सी टिप्स दे रहा हूं कि क्या होता है कि देखो पिच होती है, पिच में बैटिंग पिच है, बॉलिंग पिच है। तो बॉलिंग पिच के अंदर मान लो कि अगर वो पिच है जो बॉलिंग पिच फाइनल हुई है, ठीक है, उस मैच के लिए अगर बॉलिंग पिच भी है तो दो टाइप के बॉलर्स होंगे, फास्ट बॉलर होंगे, स्पिनर होंगे। तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि उस स्टेडियम में जिस बॉलर, जिस टाइप के बॉलर ने अच्छा किया उससे ज्यादा वेटेज देना है। जैसे कि मान लो कि अगर वो पिच है उसके अंदर स्पिनर ज्यादा अच्छा कर रहे हैं तो स्पिनर लेना है, फास्ट बॉलर अच्छा कर रहे हैं तो फास्ट बॉलर लेना है। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है ना किसको लेना है तो सिंपल है, देखो जैसे यहां पर आप देख पा रहे होंगे कि बॉलर्स दिखा रहा है और ये जो पिच है, ठीक है, यहां पर दिखा रहा है गुड फॉर फास्ट बॉलर, ठीक है, यही ऊपर ही दिखा रहा है Dream11 के अंदर गाइड सेक्शन के यहाँ सामने, ठीक है, बैटिंग पिच है लेकिन फास्ट बॉलर को एडवांटेज है, ठीक है, यहां पर दिखा दिया। अब कोई भी प्लेयर है, जैसे भुवनेश्वर कुमार को यहां पर ले लेते हैं, ठीक है। अब अगर भुवनेश्वर कुमार के अगर आप फेस पे क्लिक करते हो तो यहाँ पर इस तरीके का सेक्शन खुलता है जिसमें यहाँ पर दिखाता है कि लास्ट मैचेस में कैसा उसने खेला है, और यहाँ पर गाइस लिखा हुआ है कि राइट आर्म मीडियम यानी कि फास्ट बॉलर है ये, ठीक है, यहाँ पर लिखा हुआ है, और यहाँ पर इस एरो भी दे रखा है। ये एरो जो अगर आप इस बॉल वाले एरो को नोटिस करोगे फास्ट बॉलर का है, और स्पिनर पे इस तरीके का एक एरो आता है, ठीक है, बॉलर बॉल के ऊपर। तो यहाँ पर गाइस ये तीन नीचे निकली हुई ना लाइन है, इसका मतलब है कि वो फास्ट बॉलर है, और ऊपर ऐसा एरो आ रहा है तो वो स्पिनर है, तो इससे आप समझ सकते हो, ठीक है। यहाँ आके आ गया प्रेशर अच्छे कर रहे हैं तो यानी ये प्लेयर सबसे बेहतरीन है इस पिच के लिए। तो इस तरीके से मैं ये छोटी छोटी चीजें भी बताता हूँ जिससे आपको अच्छी खासी नॉलेज मिलती है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक भी कर देना इसके लिए। और अगर आप इस तरीके से जैसा भी मैंने आपको आगे बताया उस तरीके से अगर आप टीम बनाते हो तो डेफिनेटली आपकी टीम बहुत टाइम के साथ इंप्रूव होगी और आप अच्छी टीम को बना पाओगे। साथ में गाइस यहाँ तक वीडियो देख रहे हो और अगर आप मेरी टीम से खेलना चाहते हो तो टेलीग्राम पे आ जाना, सभी लोग साथ में मिलकर खेलेंगे और विन करेंगे, क्योंकि perfect win पूरी एक फैमिली है।